नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Bihar Anm 10709 भर्ती लेटेस्ट अपडेट में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज हम Bihar Anm 10709 भर्ती संबंधित कुछ लेटेस्ट अपडेट आपके लिए लेकर आए हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से आपको Bihar Anm 10709 भर्ती संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट मिलने वाली है। आज इस वीडियो के माध्यम से आपको ये जानकारी मिलेगी कि आपका Bihar Anm 10709 भर्ती में सिलेक्शन होगा या नहीं, और सिलेक्शन के लिए कितने मेरिट तक जा सकती है और सिलेक्शन प्रक्रिया कितने नंबर तक होगी। कैटेगरी वाइज आज हम मेरिट डाटा आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको संपूर्ण जानकारी मिल पाएगी। क्योंकि आज का यह वीडियो Bihar Anm 10709 भर्ती से संबंधित महत्वपूर्ण होने वाला है। अगर आप वीडियो का एक भी पार्ट मिस कर देंगे तो आपसे महत्वपूर्ण जानकारी मिस हो जाएगी, इसलिए दोस्तों वीडियो को पूरा ही देखिएगा। दोस्तों जैसा आप सभी अभ्यर्थियों को मालूम है कि Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया लगातार चल रही है और ऐसे में बहुत से अभ्यर्थी हैं जो लगातार यही सवाल कर रहे हैं कि Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में हमारा सिलेक्शन होगा या नहीं, Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में मेरिट कितने नंबर तक जा सकती है और कितने नंबर में अभ्यर्थियों का सिलेक्शन हो जाएगा, अगर कोई फ्रेश का अभ्यर्थी है तो उसकी मेरिट कितने तक जाएगी और अगर कोई संविदा Anm वाला अभ्यर्थी है तो उसकी मेरिट कितने तक रहने वाली है। आज इस वीडियो के माध्यम से आपको संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दें कि जो भी छात्र Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में काउंसलिंग का इंतजार कर रहे हैं, ऐसे छात्रों को बताना चाहते हैं कि Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया बस कुछ ही दिनों में शुरू हो सकती है। काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू कराने के संबंध में आयोग की मीटिंग तय हो चुकी है। आयोग जल्द ही Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया की काउंसलिंग की लेटेस्ट अपडेट जारी कर सकता है, जिसमें ये आपको जानकारी मिलेगी कि Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया इस दिन से शुरू की जाएगी। लेकिन बहुत से अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जो लगातार हमें बार-बार यही कमेंट कर रहे हैं और सवाल पूछ रहे हैं कि Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया मेरिट के आधार पर होगी या एग्जाम के आधार पर। तो ऐसे छात्रों को हम बताना चाहते हैं कि Bihar Anm 10709 भर्ती की जो काउंसलिंग प्रक्रिया है वो मेरिट के ही आधार पर होने वाली है, क्योंकि Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में जो नई नियमावली लागू की गई है वो 2023 में आने वाली नई वैकेंसियों के लिए वो नई नियमावली लागू की गई है।
और Bihar Anm 10709 भर्ती पुरानी वैकेंसी है, इसलिए इस वैकेंसी में कोई बिहार अधिसूचना के आधार पर कोई इसमें नियमावली लागू नहीं की जाएगी। इसलिए दोस्तों आप बेफिक्र होकर अपना अपना मेरिट्स एक बार देख लीजिए कि आपका कितने नंबर पर सिलेक्शन होगा और कितने नंबर पर आपका कट ऑफ जा सकता है, क्योंकि आज इस वीडियो के माध्यम से आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी।
दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दें, जितने भी अभ्यर्थी फ्रेश कैंडिडेट हैं, फ्रेश वाले अभ्यर्थी एक बार ज़रूर देख लें। फ्रेश वाले अभ्यर्थियों की अगर बात करें कि Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में फ्रेश वाले अभ्यर्थियों की मेरिट कितने तक जा सकती है, तो फ्रेश वाले अभ्यर्थियों की अगर बात करें, अगर कोई अभ्यर्थी Anm का कोर्स किया है और उसके साथ फार्मेसी का भी कोर्स किया है और वो जनरल कैटेगरी से आता है, तो ऐसे अभ्यर्थी को जो मेरिट रहने वाली है वो 90 प्लस नंबर तक जा सकती है। फ्रेश वाले अभ्यर्थियों की ये बात कर रहे हैं। अगर वही अभ्यर्थी जो Anm का भी कोर्स किया है या फार्मेसी का कोर्स भी किया है और उसकी जो मेरिट जा सकती है वो 85 तक जा सकती है। ये ओबीसी कैटेगरी की है। ओबीसी कैटेगरी की जो मेरिट जा सकती है वो 85 नंबर तक जा सकती है। इसी तरह बात करें फ्रेश वाले अभ्यर्थियों की एससी कैटेगरी में, तो एससी कैटेगरी में फ्रेश वाले अभ्यर्थियों की जो मेरिट रहने वाली है, फ्रेश की जितने भी कैंडिडेट हैं इनकी जो मेरिट रहेगी एससी कैटेगरी में वो 70 से लगभग 75 नंबर तक रहने वाली है। इसी तरह एसटी कैटेगरी की बात करें तो एसटी कैटेगरी के जितने भी अभ्यर्थी हैं, अगर उन्होंने Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में ऑनलाइन आवेदन किया है तो एसटी कैटेगरी की जो मेरिट है वो दोस्तों लगभग पैंसठ नंबर तक रहने वाली है। पैंसठ नंबर के जितने भी अभ्यर्थी हैं एसटी कैटेगरी के हैं, उनका सिलेक्शन Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में 100% होगा। आइए बात करते हैं Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में संविदा Anm वाले कितने अभ्यर्थी हैं और उनकी मेरिट कितने तक जा सकती है। कैटेगरी वाइज आप लोग देख लीजिए। अगर हम बात करें संविदा Anm के अभ्यर्थियों के लिए, तो अगर कोई अभ्यर्थी संविदा Anm का है और उसने Anm का भी कोर्स किया है, Anm का कोर्स करने के बाद एक साल का उसके बाद बिहार के संविदा के पद पर कार्य कर रहा है, तो ऐसे अभ्यर्थी को जो मेरिट रहने वाली है वो लगभग लगभग 90 से लेकर 92 नंबर तक रहने वाली है। ये एक वर्ष तक Anm वाले अभ्यर्थियों का कोर्स अगर है और उसके बाद एक वर्ष का संविदा के पद पर वह कार्य किया है। तो अगर इसी तरह बात करें दो वर्ष के कोर्स के लिए, अगर कोई अभ्यर्थी दो वर्ष का कोर्स किया है तो उसकी जो मेरिट रहने वाली है वो लगभग इसमें दो वर्ष वाले अभ्यर्थियों का जो सिलेक्शन है का प्रोसेस है वो लगभग, अगर इनकी सिलेक्शन की बात करें वो नब्बे परसेंट चांस है। इसी तरह Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में कोई अभ्यर्थी है जो संविदा के पद पर कार्य किया है और उसकी पाँच वर्षों से संविदा के पद पर कार्य किया है, तो
पाँच वर्ष तक जितने भी संविदा Anm के अभ्यर्थी हैं, अगर इनके सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो ऐसे अभ्यर्थियों का जो सिलेक्शन प्रोसेस है पाँच वर्ष के अभ्यर्थियों के लिए वो हंड्रेड परसेंट है। मतलब दोस्तों Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में पाँच वर्ष तक संविदा Anm के पद पर जितने भी अभ्यर्थी कार्य कर चुके हैं, ऐसे अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज है। ऐसे अभ्यर्थी का Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होने का चांस है। केवल वह अपना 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 डाटा तैयार रखें। जैसे ही आयोग Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया की ऑफिशियल अपडेट जारी करेगा तो हम आपको सूचित करेंगे। लेकिन संविदा Anm वाले अभ्यर्थियों की अगर बात करें जिनके पाँच पाँच वर्ष का अनुभव का प्रमाण पत्र है, ऐसे अभ्यर्थियों की सिलेक्शन होने की हंड्रेड परसेंट उम्मीद है। तो दोस्तों जितने भी संविदा Anm वाले अभ्यर्थी हैं वो बेफिक्र हो जाएं। अगर उनके पास Anm का कोर्स है और उसके साथ साथ अगर किसी उच्च किसी भी प्रकार की उच्च डिग्री है और उनके पास संविदा के पद पर कार्य करने का अनुभव का प्रमाण पत्र है, तो ऐसे अभ्यर्थियों को Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होने का चांस है। Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में केवल फ्रेश अभ्यर्थियों का ही लगभग पच्चीस परसेंट सिलेक्शन होने का चांस है। अगर बिहार में फ्रेश वाले अभ्यर्थी होंगे, उनको Anm के साथ साथ अगर उसके पास कोई उच्च डिग्री होगी तभी उनका सिलेक्शन Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में हो पाएगा। अगर उनके पास कोई उच्च डिग्री नहीं होगी तो उनका सिलेक्शन Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में नहीं हो पाएगा, क्योंकि इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि आयोग जब काउंसलिंग करेगा तो एक मेरिट जारी कर, जारी करेगा और मेरिट जो जाएगी वो सबसे हाई जाएगी। इसलिए जितने भी संविदा के पद पर कार्य कर रहे हैं ऐसे अभ्यर्थियों की अगर बात करें तो ऐसे अभ्यर्थियों का सिलेक्शन होने की ज़्यादा उम्मीद है। आइए अब कैटेगरी वाइज बात करें तो सबसे पहले हम बात करें जनरल कैटेगरी की। तो जनरल कैटेगरी की जो मेरिट रहने वाली है Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में, चाहे वो फ्रेश अभ्यर्थी हो या संविदा वाले अभ्यर्थी हो, ऐसे अभ्यर्थियों को मेरिट नब्बे प्लस रहने वाली है। इसी तरह
ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो ओबीसी कैटेगरी के जितने भी अभ्यर्थी Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में ऑनलाइन आवेदन किया है, ऐसे अभ्यर्थियों की अगर मेरिट की बात करें तो ऐसे अभ्यर्थियों की जो मेरिट रहने वाली है वो लगभग 85 नंबर तक जा सकती है। ओबीसी कैटेगरी के जितने भी अभ्यर्थी हैं उनकी जो मेरिट है वो पचासी परसेंट तक जा सकती है। इसी तरह Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में अगर एससी कैटेगरी की बात करें तो एससी कैटेगरी की जो मेरिट रहने वाली है, एससी कैटेगरी की जो मेरिट जा सकती है वो लगभग 70 से लेकर 72 या 73 इससे ज़्यादा नहीं जाने वाली। एसटी कैटेगरी की बात करें, एसटी कैटेगरी वाले जितने भी अभ्यर्थी हैं, ऐसे अभ्यर्थियों की जो मेरिट है वो बहुत कम जा सकती है। इन ऐसे अभ्यर्थियों की मेरिट 65 से लेकर 68 नंबर तक रह सकती है। तो दोस्तों, अगर आपने Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में ऑनलाइन आवेदन कर दिया है तो आप कुछ दिन का और इंतज़ार कीजिए, क्योंकि इंतज़ार की घड़ियाँ बहुत जल्द खत्म होने वाली है। आपका Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में काउंसलिंग का जो चरण है वो बहुत जल्द शुरू होने वाला है। आयोग काउंसलिंग के संबंध में सबसे पहले अभ्यर्थियों को एक सूची जारी करके सूचित करेगा। उसके अब उसके बाद ही आपको ये सूचना मिलेगी कि Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में जितने भी कैंडिडेट हैं उनकी सिलेक्शन इसमें होगा। लेकिन अगर हम बात करें Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में काउंसलिंग का चरण के बारे में, तो दोस्तों Bihar Anm 10709 भर्ती में काउंसलिंग के दो चरण निर्धारित किए जाएंगे। प्रथम चरण जो निर्धारित किया जाएगा वो लगभग 11 से लेकर 2 बजे तक निर्धारित किया जाएगा। प्रथम चरण वाले जितने भी अभ्यर्थी हैं उनको काउंसलिंग लेटर दिया जाएगा और काउंसलिंग लेटर में ये साफ-साफ निर्देश दिया होगा कि Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया इस दिन से शुरू होने वाली है और इस समय आपको उपस्थित होना होगा। तो जैसे ही काउंसलिंग लेटर आपका जारी किया जाएगा, आप अपने संपूर्ण डॉक्यूमेंट को इकट्ठा करके आयोग जिस जगह पर काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा आपको उसी जगह पर उपस्थित होना होगा। लेकिन अगर बात करें Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग का सेकंड चरण के बारे में, तो सेकंड चरण जो स्टार्ट किया जाएगा वो 2 बजे से लेकर 5 बजे तक स्टार्ट किया जाएगा। काउंसलिंग का ये दो, दो, दूसरा चरण है, इसमें दो चरण निर्धारित किए जाएंगे, प्रथम चरण और द्वितीय चरण। प्रथम चरण में जितने भी कैंडिडेट हैं उनको 11 से 2 बजे तक बुलाया जाएगा और द्वितीय चरण में जितने भी कैंडिडेट हैं इनको 2 बजे से 5 बजे तक बुलाया जाएगा। अगर
Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में अगर काउंसलिंग की जो डेट निर्धारित होगी उस डेट पर आप नहीं पहुंचेंगे तो आपको काउंसलिंग से बाहर निकाल दिया जाएगा और आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया पूरी नहीं की जाएगी। इसलिए दोस्तों, जैसे ही आयोग Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया की ऑफिशियल अपडेट जारी करे तो आपको काउंसलिंग के लिए उपस्थित होना होगा और अपनी काउंसलिंग करवाना अनिवार्य है। बिना काउंसलिंग की आपकी ज्वाइनिंग प्रक्रिया नहीं हो पाएगी, क्योंकि काउंसलिंग के ही आधार पर आपको ये मालूम चलेगा कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं। आइए बात करते हैं कि Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में कोई अभ्यर्थी है जो काउंसलिंग के लिए उपस्थित होने जा रहा है, उसको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की आवश्यकता होगी और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट काउंसलिंग में लगेंगे। तो सबसे पहले हम आप बात करें तो आवेदन की फोटोकॉपी, आवेदन की दो फोटोकॉपी आपको लेकर काउंसलिंग में उपस्थित होना होगा। द्वितीय डॉक्यूमेंट की अगर बात करें तो द्वितीय डॉक्यूमेंट आपने आवेदन करवाते समय जिस फोटो को उपयोग किया है उस फोटो को पांच फोटो आपको ले जाकर काउंसलिंग में उपस्थित होना होगा। उसके बाद अपनी संपूर्ण डिग्री, अगर आपने Anm का कोर्स किया है तो Anm की डिग्री, अगर जीएनएम का कोर्स किया है तो जीएनएम की डिग्री, या फार्मेसी का कोर्स किया है तो फार्मेसी की डिग्री, इन सभी डॉक्यूमेंट को लेकर आपको काउंसलिंग के लिए उपस्थित होना होगा। उसके बाद चौथा जो डॉक्यूमेंट है आपका, चौथा जो डॉक्यूमेंट काउंसलिंग के लिए निर्धारित किया जाएगा वो है आपका आधार कार्ड। आधार कार्ड को ही आपको काउंसलिंग में उपस्थित होना होगा। कम से कम पाँच फोटोकॉपी आप आधार कार्ड की करवा लीजिए और काउंसलिंग प्रक्रिया में ये आप आपकी लगेगी। इसके बाद अगर बात करें पांचवा डॉक्यूमेंट की, तो पांचवा जो डॉक्यूमेंट इसमें निर्धारित किया गया है वो है ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट। जितने भी कैंडिडेट हैं अगर वो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के आते हैं, अगर उनका जो प्रमाण पत्र है वो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट अगर है तो उसको सुरक्षित रखिए और उसको अपनी पांच फोटो कॉपी करवा कर काउंसलिंग में उपस्थित होना होगा, तभी आपकी काउंसलिंग होगी, अन्यथा आपको काउंसलिंग से बाहर कर दिया जाएगा। दोस्तों, काउंसलिंग प्रक्रिया जब शुरू की जाएगी तो आयोग की टीम आपके संपूर्ण डॉक्यूमेंट का सत्यापन करेगी। कुछ डॉक्यूमेंट जैसे आपके आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया और निवास प्रमाण पत्र हो गया तथा ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट हो गया, इन सभी प्रमाण पत्रों का सत्यापन आयोग खुद वेबसाइट के माध्यम से करेगी। लेकिन कुछ डॉक्यूमेंट जैसे आपके मार्कशीट हो गया, Anm का कोर्स हो गया, जीएनएम का कोर्स हो गया या फार्मेसी का कोर्स हो गया, ये या संविदा Anm का प्रमाण पत्र है, इन सभी डॉक्यूमेंट का सत्यापन
आयोग जो करेगा वो यूनिवर्सिटी भेजकर या कॉलेज में भेजकर उसको किया जाएगा। तो दोस्तों, Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में जितने भी कैंडिडेट हैं, अगर वो ये सोच रहे हैं उनकी काउंसलिंग प्रक्रिया जल्दी हो जाए तो वो जल्द से जल्द अपने अपना संपूर्ण डॉक्यूमेंट इकट्ठा कर लें, क्योंकि काउंसलिंग प्रक्रिया बहुत जल्द शुरू होने वाली है। काउंसलिंग के लिए आयोग जल्द ही टीम का गठन करेगा और टीम का गठन होने के बाद सभी अभ्यर्थियों को काउंसलिंग लेटर जारी किया जाएगा और सभी अभ्यर्थियों को ये सूचना मिलेगी कि Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया इस दिन से शुरू होने वाली है। केवल कुछ दिनों का आ, को आपको और इंतज़ार करना होगा। बस कुछ दिनों के अंदर आयोग अपने वेबसाइट के माध्यम से एक सूची जारी करके सभी अभ्यर्थियों को काउंसलिंग के लिए सूची जारी करके सूचित कर देगा।